सब्सक्राइब तो माई चैनल एड प्रेस बेल आइकन तो गेट अल न्यू अपडेट्स फ्रॉम मैक्रेम क्रियेशन हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपको मैक्रेम तावल हैंगर की और एक न्यू डिजाइन बना के बताऊंगी तो फ्रेंट्स ये न्यू डिजाइन आपको अच्छे लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को अभी तक अपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कर लिजिये और इवो अपडेट स्माने के लिए तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते है तो फ्रेंट्स तावल हेंगर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 5 kors ब्लो कलर में लाइटर सीजर और चाहिए आपको one ring तो चलिए फ्रेंस इसको स्टार्ट करते हैं पहले फ्रेंस रिंग में आपको kors को अटाज करना है इस तरीके से हमें kors को one one करके अटाज कर लेना है तो देखिए फ्रेंस यहाँ पे 5 kors को अटाज कर लिया है मैंने अब फर्स्ट का जो kors है उसको लेके आपको सारे kors है इन्हाँ पे 5 इन लगाना है तो यहाँ पे सारे kors से पाइपन लगाने के बाद हम one यहाँ पे छोड देंगे और यहाँ पे जो सकंड कोर्ड है उसको लेके सारे kors से पाइपन लगाएंगे कर दो भाइपन लगाने के बाद है तो का देकि फ्रेंद्स यहाँ पे मैंने वान वान करके यहाँ पे छोड़ा है और यहाँ पे मैंने पाइपन लगाया है तो ऐसे साइठ से वान करके छोड़ देना है को को और पाइप बिन लगाते जाना है बहुत इसे पर डिजाइन है अब इसको जरूर ट्राइब किजिएगा तो फिर्ण दिएधेढ पर फूर यहाँ पर बना है वाण्टो चिर्ण करके हम थू कोंड से लगाएगे तो यहाँ भी फूर बन जाएगा आप दिखिए फैर्ण यहाँ पर फूर बन गया है अब इस साइड में है जिर्ण तो हमें यह जो cord है इसको लेके 3 cord से अब लगाना है तो यह जो design है इसके साथ same हो जाएगा तो front देखिए इस side में हमने छोड़ दिया था one करके अब इस side में हम one करके add करेंगे तो यहाँ पे मैंने 3 से pipe in बनाया था अब मैं 4 से यहाँ पे pipe in बनाऊंगे फूर से लगाने के बाद अब हम यहाँ पे pipe लगाएंगे pipe in इस तरीके से हमें pipe से लगाना है तो इसी तरीके से हम इसको continue करेंगे और one करके add कर देंगे और यह जो design है वो complete हो जाएगा और यहाँ जो पूर से अबनाए तरीकÀ और शालश्टें अगा स्वाँ सी तरीके Odyssey यहाँ kalo सब्वाएंगे अड़क उल्ừ को चत्ब का जाएव जध़री that lucky can र keinाएब बनाएबापके और लगाए एखंगे बदेंगे झ o optimism is और दो, प della aud希 Oh प्रंकी । यहां पर कॉप्टीट है। इस साइट में भी हमारा 8 ही बनागा है। अब इसको हमें रिपीट करना है रिजाइन को हम यह से ही रिपीट करेंगे। यह दिस लास्ट कोड है। इसको लगे सारे कॉस को हम पाइपन लगाएंगे। कि दीजाइन के और यहां पर चूड़ना है और यहां पर साथ कॉर्ट से पाइप इंड लगा देना है और यहां पर फिट से हमें इसी तरीके से वाण वान करके छोड़ना और यहां पर पाइप भी लगाते जाना है जैसे कि मैंने इस साइड पर बनाया था तो देखे फ्रेंज यहां पर सेंप्रोसेसर कंटीनु करने के बार मैं एंड में आ गई हूँ इस लिफ का तो यहां पर मैं अब एड करूंगी फर्स्ट मैं टू को एट करूंगी फिर फ्री फोर ऐसे करके मैं यहाँ पर सारे कोट से नौट लगाऊंगी वन बाई वन अब इस तरीके से अब ट्री से लगाना है जैसे कि मैंने पहले बताया था वही सेम डिजाइन देखी फ्रेंस यहाँ पर सेम प्रोसेसर डिजाइन को एंट करने के बाद यहाँ पर 10 कोट साया है और इस तरफ मैंने 5 कोट से अटाच किया था तो इस तरीके से आपको वन कोट करके यहाँ पर गैब देना होगा और इस तरीके से हम अटाच करेंगे देखे फ्रेंस यहाँ पर हमने वन को अटाच किया है अब वन को हम छोड़ देंगे और दूसरा तो यहाँ पर हमने 5 कोट का यहाँ पर अटाच किया है अब सारे कोट को हम कट करेंगे और पीछे से हम यहाँ पर स्टिक करेंगे लाइडर के मदद से उसको हम अब कट करेंगे देखे फ्रेंस यहाँ पर हम आप लाइडर के मदद से वान वर करके यहाँ पर स्टिक कर देंगे अब हमें यह जो रिंग है बाहर उसको हम यहाँ पर अब कवर करेंगे तो हमने लिया है एक्स prizes रपिंग कॉड और यहाँ पे हम लेंगे वान you तो इन दोनों कॉड से हम पहले इसको अटाज करके पीछे से लाइटर की ребята हम इसको रैप करेंगे निया पे हमने अटाज किया है लाइटर अब हम इसको टू पॉट्स को सिर्फ इस तरीके से रैप करेंगे तो यह पूरा कवर हो गया है अब हम जो एक्स्ट्र कोड है उसको कट करेंगे और इस तरीके से इसको पीछे हम स्टिक करेंगे लाइडर की मदद से तो फ्रेंट्स यह रेडी है और यहाँ पे हम अब फ्लावर को एटाच करेंगे तो यहाँ पे हम इस फ्लावर को एटाच करेंगे और यह फ्लावर का वीडियो जो है वो मेरी चैनल में है और इसका link भी मैं description box में दे दूँगी तो आप वहाँ से देख लीजिए अब इसको मैं attach करूँगी तो यहाँ पे हमें लेना है one fold extra और इसको हमें इस तरीके से यहाँ पे gap में निकाल के यहाँ पे हम attach करेंगे यहाँ पे हम same miril का gap है उससे निकालेंगे इसको तो यहाँ पे हमने निकाल लिया है इस side में अब इसको tightly करके यहाँ पे हमें knot बनाना है tightly इस तरीके से और इसको stick कर देना है पीछे से तो देखिए friends इस तरीके से जो towel hanger है बहुत ही beautiful है आपके जो घर है उसको बहुत ही अच्छे तरीकी से डेकोरेट करेगा तो इसको आप जरूर try कीजिए अच्छा लगा तो जरूर like कीजिए और मेरी चैनल को अभिदाक अपने subscribe नहीं किया है friends तो जरू subscribe कर लिजिए all new updates पाने के लिए तो thank you friends, bye bye, thanks for watching